नमस्कार दोस्तों मैं हूँ नवीन और आप देख रहे हैं नियू भारत बिहार में बिधान सफा का उपचुनाव होने जा रहा है आप जानते हैं कि बिहार में इंडिये की सरकार चल रही है निकिस कुमार बुखिया है मुखमंत्री है और ऐसे में भाजपा जेडियू हम और भी आईपी यह ती चारो मिल करके सरकार बनाई हैं लेकिन उपचुनाव में जो है वहाँ बीजेपी और भी आईपी में काफी टकड़ाओ की इस्तिती बनी हुई है ऐसा लग रहा है कि इंडिये सायद तूट जाएगा और निकिस कुमार को अपने पद से इस्थिपा देन है कि यदि सेहनी एलियर दि उनको मुख मंतरी बनाया जाता है तो वह 20 कि यस्वी यादो को ऑनोसा कुझ बनेंगे ऐसा कहीं-ण बता रहे हैं कई बार। ऑफ़र दिये हैं अईसा देखा गया है कुल वीडियो में लेकिन बात जो है वो यह है कि मुझफर पुरीरे बिधान सफा छेतर बोचहां से जो 2020 में बिधान सफा का चुना हुआ था उसमें सैностью ने पर्तिया से बीजेपि ने अपना पर्तियासी मुझच सैंई को दिया था उसा करके भी आये थे उनका नाम था मुसाफिर पासवान जिनका नीधन हो गया था इसलिए वहाँ पर वो सीट खाली है जिसको ले करके उप चुनाओ होने चा रहा है और ऐसे में भाजबा जो है अपना परत्यासी उतार दिया है लगातार मुके सहनी जी ये कह रहे थे कि ये जो ह हमारी ना कहें परतिष्ठा का सीट है इसलिए ये सीट जो है वहाँ भी आईपी को मिलनी चाहिए लेकिन भी आईपी को सीट नहीं दिया गया है और भाजबा ने अपना परत्यासी उतार दिया है मुझफरपुर के सांसद अजय निशाद जी लगातार कह रहे थे अपनी प हमारी को भाजबा का परत्यासी बना दिया गया है जिसके बाद क्यास लगाया जा रहा है कि अब गटमंधन की सरकार जो है वहाँ जादा दिनों तक नहीं चलेगी लेकिन इंपोर्टेंट बात ये है कि मुझे सहनी भी बी जेपी के खिलाप बो जहां सेट से परत्यासी उत कहीं गटमंधन की सरकार में भाजबा और भी आईपी एक दूसरे से टकड़ाओ की स्तिती में हैं और ऐसे में कहा जा रहा है कि बिहार में गटमंधन की सरकार जय्दा दिनों तक नहीं चल पाएगी वही माजी जो है वहाहर स्यहर्ण के पीछे पीछे चल रहे हैं, खुल करके वह नहीं बता रहे हैं, लेकि मुके सहनी की बातों में हामी भरते हुए जरूर नजर आ रहे हैं, और मुके सहनी जो है वहाँ बार बार जो है वहाँ यसी वियादों को ओफर देते हुए भी नजर आ रहे हैं, ये कह रहा हैं कि धाई न कहीं अपना पल्ला जारते हुए ये भी कह रही है कि NDA की सरकार जो है वह चलती रहेगी इसमें कोई दोराय नहीं है हमारा नेता जो है वह पर जो गटबंधन की सरकार है मुके सहनी भी उनका भी यहां पर उतना ही योगदान है जितना की बाथिस पार्टियों का है इसलिए और दूसरी चीज है कि भाजपा से कहीं न कहीं ये भी बात खुल करके सामने आ रही है कि मुके सहनी जित पर अड़े हुए है वो यहां पर उनकी बाथ को नहीं माना जाएगा और कहीं न कहीं मुके सहनी भी ये आरोप लगाते हुए नजर आ रहे हैं कि यूपी में हाला की वह बिहार में बदला ले रही है ऐसा मुके सहने जी कह रहे हैं एक मुख बाते आपको और बता देते हैं कि भाजपा लगातार ये भी कह रही है कि मुके सहने यदि एंडियों तोड़ते हैं तो उनका जो विधायक है वह भाजपा के संपर्क में है ये जो है वहाँ बहुत बड़ा दावा है भाजपा की ओर से और मुके सहने के लिए खत्रे की घंटी बताई जा रही है एक बात और बता देते हैं कि सहेब च्छेतर से राजु सिंग जो बिधाय के हैं उनके बारे में ये भी कहा जा रहा है कि भाजपा जो है उनको मंत्री मंडल में शामिल कर सकती है ऐसा कहा जा रहा है तो ऐसा हो सकता है कि बिहार में जो है वहाँ मुके सहली कहीं न कहीं वहाँ साइड हो जाएंगे और चुकि उनके पास experience की कमी है वरिष्ट बड़े बड़े दल है भाजपा जो है वहाँ बहुत बड़ा दल है जेडियू और बीज में ये जो है वहाँ जल्दी सरकार में बने रहने के लिए ऐसा मुके सनी कह रहे हैं कर रहे हैं जो कि उनके का हिस्सा भी नड़ है और फिर उन्हें नुकसान होना पड़ सकता है तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लागा इसके बारे में हमें कमेंट करके आप बता सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल